हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज की video में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सस्ता वर्सेस महंगा sunscreen का comparison video. दोनों में से कौन अच्छा, सस्ता या फिर महंगा। मेरे पास है एक आयुर का sunscreen विथ spf 30 वाला और एक है photoban 30 जो कि spf 30 के साथ ही आता है। साथ ही इस video में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ये कौन से स्किन टाइप पे अच्छे से जाएगा। तो बने रहिएगा video के एंड तक। अगर video पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इन दोनों के पैकेजिंग से। तो ये दोनों ही प्लास्टिक के ट्यूब में आती है एंड कलर दोनों का ही डिफरेंट है। एक जो है Ayur sunscreen, ये है ऑरेंजिश कलर में है और इसका जो एम एल है वो 100 एम एल में आता है, spf 30 के साथ आता है। इसकी जो प्राइस है वो है 150, लेकिन अगर आप थोड़े से बार्गेनिंग करोगे तो इससे कम रेट में भी आपको मिल जाएगी आसानी से, क्योंकि मैंने खुद इसे 120 में लिया है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं photoban 30 की, तो इसकी जो बॉटल है वो सिर्फ 60 एम एल की है, जिसकी प्राइस है 360 रुपीज़, जो कि Ayur sunscreen से काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि वो आपको 100 एम एल दे रहे हैं 150 में और बार्गेनिंग करने पर वो 120 तक में भी आपको दे देते हैं। तो ये थोड़ा प्राइसी लगा है उससे। फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं इन दोनों के shelf life की, तो photoban 30 की जो shelf life है वो आपको मिल जाती है लगभग 2 साल की। वहीं अगर Ayur sunscreen की बात करें तो ये आपको मिलती है 3 साल के shelf life के साथ। तो यहाँ पे तो इसी ने बाजी मारी, Ayur sunscreen नहीं, क्योंकि इसमें 3 साल की आपको shelf life मिल जाती है। फ्रेंड्स, अब हम फटाफट से जान लेते हैं कि दोनों के composition में क्या difference है, दोनों में कौन सी चीज़ों को डालकर मिलाया गया है, क्या कोई similarities है या नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Ayur sunscreen से। फ्रेंड्स, Ayur sunscreen में सबसे पहले एक्वा को मिलाया गया है, यानी कि वाटर को। उसके बाद इसमें मिलाया गया है octyl methoxycinnamate. Friends, octyl methoxycinnamate जो होता है वो स्किन डैमेज से बचाता है, स्कार्स को भी कम करने के लिए हेल्पफुल होता है और यूवीबी रेज का एब्जॉर्प्शन करने का काम करता है। इसलिए बहुत सारी कंपनियां इसका इस्तेमाल बहुत सारी sunscreen और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में करते हैं। फ्रेंड्स, इसमें एलोवेरा का भी इस्तेमाल किया गया है। आप सभी को पता होगा कि कितना ज़्यादा इफेक्टिव होता है एलोवेरा जेल, जो कि स्किन को नरिश करने में, सूथिंग करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। फ्रेंड्स, Ayur sunscreen में विटामिन ई को भी मिलाया गया है और आप सभी को पता होगा कि विटामिन ई जो होता है वो एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। फ्रेंड्स, इसमें ब्यूटाइल मिथॉक्सी डाइबेंजोइल मीथेन का भी इस्तेमाल किया गया है, जो कि सन प्रोटेक्शन का काम करता है। फ्रेंड्स, इसके बाद इसमें एकाइल बेंजोएट को भी मिलाया गया है, जो कि ज़्यादातर बेबी केयर, बाथिंग, सेविंग और सन केयर प्रोडक्ट में किया जाता है इसका इस्तेमाल। और ये स्किन को सॉफ्ट और वेलवेटी बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होता है और आसानी से स्किन में फैलने में भी हेल्प करता है, एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है।
फ्रेंड्स, इसमें लास्ट में मिलाया गया है टेनोजॉर्ब को। ये प्रोटेक्शन देता है ब्रॉड स्पेक्ट्रम से, जैसे कि यूवी रेज से और यूवीए और यूवीबी से। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे photoban 30 के composition के बारे में। तो इसके जो composition है वो काफ़ी डिफरेंट है आपके Ayur sunscreen से, लेकिन एक जो इंग्रेडिएंट्स है वो सेम डाली गई है और वो इंग्रेडिएंट्स है ऑक्टाइल मिथॉक्सीसिनामेट, जो कि सेम है दोनों में डाली गई है। फ्रेंड्स, इसके बाद इसमें मिलाया गया है ऑक्टोक्राइलिन। ये एक कलरलेस ऑयली लिक्विड होता है जो कि cosmetics and personal care product में डाला जाता है। इसका इस्तेमाल सन प्रोटेक्शन के रूप में भी किया जाता है, स्किन और नेल्स केयर प्रोडक्ट में भी डाला जाता है और यूवी रेज से ये प्रोटेक्ट भी करता है। फ्रेंड्स, इसके बाद इसमें बड़ी काम की चीज़ को मिलाया गया है, यानी कि एवोबेंजोन। एवोबेंजोन का काम क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को जो अर्ली एजिंग आने लगती है तो उसको ये रोक देता है आने से। ये स्किन कैंसर के भी रिस्क को काफ़ी हद तक कम कर देता है। उसके अलावा अगर आप इसको एक बार लगा लेते तो काफ़ी लंबे समय तक ये आपको प्रोटेक्शन देता है और यूवी रेज से ये प्रोटेक्ट करता है आपके पूरे बॉडी को, एक्सपोज एरिया को, आप जहाँ पे भी इसको लगाओगे तो। फ्रेंड्स, उसके बाद इसमें ऑक्सीबेंजोन को मिलाया गया है। ये जो ऑक्सीबेंजोन होता है वो आपको यूवीए और यूवीबी दोनों तरह के रेज से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स मिलाया गया है वो है जिंक ऑक्साइड, जिसका काम होता है किसी भी तरह की ईचिंग या फिर बर्निंग या फिर इरिटेशन जो होता है उसको कम करता है और उसके साथ ही यूवीए और यूवीबी दोनों से प्रोटेक्शन देता है। फ्रेंड्स, अब हम लास्ट में बात करेंगे दोनों के फ्रेग्रेंस के बारे में और कौन से स्किन टाइप वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं photoban 30 से। फ्रेंड्स, photoban 30 को ज़्यादातर डॉक्टर ही रिकमेंड करते हैं क्योंकि ये एक डर्माटोलॉजिस्ट टेस्टेड है और आपको मेडिकल शॉप में ही ये मिलेगी और इसीलिए इसकी जो स्मेल है वो थोड़ी सी केमिकल जैसी है या फिर मेडिसिन टाइप का है और मुझे तो इसकी स्मेल थोड़ी थोड़ी फेविकोल सी लगती है, तो मुझे इसका स्मेल उतना पसंद नहीं है। हाँ, लेकिन ये ईजिली एब्जॉर्ब कर जाता है आपके पूरे स्किन में क्योंकि इसमें मिला हुआ है जिंक ऑक्साइड, तो आपके जो स्किन होती है वो थोड़ी सी नरिश भी कर देता है, तो दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है, आपका जो वाइट कास्ट नहीं छोड़ता है। अब हम बात करते हैं Ayur sunscreen की। फ्रेंड्स, Ayur sunscreen भी एक ट्रैवल फ्रेंडली है, आप इसको आसानी से कहीं भी ट्रैवलिंग के दौरान लेके जा सकते हैं। एंड इसकी जो स्मेल है, फ्रेगरेंस है, मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ऑरेंज का जो एक टिंट होता है, ऑरेंज की जो महक होती है, उसी तरह का स्मेल है एंड काफ़ी एनर्जेटिक है। लगाने के बाद आपको काफ़ी अच्छा लगेगा एंड बहुत अच्छे से ईजिली एब्जॉर्ब हो जाता है। वाइट कास्ट दोनों जो sunscreen है ना वो बिल्कुल भी नहीं देती हैं। फ्रेंड्स, जिन लोगों की भी सेंसिटिव स्किन है तो वो photoban 30 को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये डर्माटोलॉजिस्ट टेस्टेड होते हैं, तो डॉक्टर ही ज़्यादातर प्रिस्क्राइब करते हैं उन लोगों को, तो आप इसके साथ जा सकते हैं, ये काफ़ी सेफ रहेंगे आपके लिए।
फ्रेंड्स, जिन लोगों की भी ऑयली स्किन है वो भी photoban 30 का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये स्किन को ज़्यादा ऑयली नहीं बनाता है। फ्रेंड्स, आयुर जो sunscreen है उसका इस्तेमाल ड्राई स्किन वाले बिल्कुल कर सकते हैं क्योंकि ये स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर देता है। ऑयली स्किन वालों के लिए हो सकती है थोड़ी दिक्कत क्योंकि उसको लगाने के बाद थोड़ा सा ऑयली ऑयली फेस लगने लगता है। फ्रेंड्स, अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है या फिर नॉर्मल स्किन है तो फिर कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, आप दोनों में से कोई भी sunscreen को लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर पर्सनली मुझसे पूछा जाए तो मुझे तो Ayur sunscreen ज़्यादा पसंद है क्योंकि उसका फ्रेगरेंस काफ़ी एनर्जेटिक है, काफ़ी रिलैक्सिंग है और उसका जो टेक्सचर भी है वो भी मुझे काफ़ी पसंद है, उसका प्राइस भी काफ़ी चीप है। लेकिन ये है कि उसमें पैराबीन डाला हुआ है, तो अगर आप पैराबीन वाले प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप उसे अवॉइड कर सकते हैं। एंड ये था आज का प्रोडक्ट रिव्यू। अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आई या फिर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और बेहद आसान है। नीचे का रेड कलर का बटन को क्लिक कर दे, साथ ही बेल आइकन पे भी हिट कर दे ताकि आने वाले नोटिफिकेशन से आप हमेशा अपडेट रहे। Till then take care, bye bye.